Welcome to Mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं Mastermind Of Gk की तरफ से सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहूँगा। सभी को हैप्पी न्यू ईयर, सभी को नया साल मुबारक हो और भगवान से और माता रानी से ही कृपा करूँगा कि नया साल है जो आपके लिए, आपके परिवार के लिए, आपके दोस्तों और मित्रों के लिए ढेर सारी खुशियाँ लेकर के आए फ्रेंड्स। तो चलिए 2022 में हम लोग एंट्री कर गए हैं और एक नए जोश और खरोश से तैयारी में लगे रहे फ्रेंड्स। देखिए हम लोग के बस में है मेहनत करना, मेहनत करिएगा, कर्म कीजिएगा तो फल जरूर मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मेहनत करते रहें, सफलता एक दिन जरूर मिलेगी फ्रेंड्स। एक कहा गया है शायरी भी कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए नए साल में पूरे जोश खरोश से आप लोग तैयारी में जुटे रहे फ्रेंड्स। और आज हम लोग देखेंगे जो आपका 365 पदों के लिए आया हुआ है उत्पाद पुलिस फ्रेंड्स मद्य निषेध सिपाही, उसके लिए तो ये तीसरा प्रैक्टिस सेट है। इसमें आपका 50 महत्वपूर्ण जीके जीएस देखेंगे। अभी लाइव क्लास नहीं आ रहा हूँ फ्रेंड्स, इसलिए क्योंकि मैं बताया था कि Mastermind Of Gk के नाम से एक एप्लीकेशन बना रहे हैं फ्रेंड्स। ठीक है, एजुकेशनल एप्लीकेशन बहुत ही आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। उसमें आपका पीडीएफ के साथ साथ सारा टेस्ट वगैरह भी देखने को मिलेगा। तो उस पर अभी बहुत ज़्यादा समय लग रहा है, इसलिए अभी लाइव क्लास नहीं आ रहा हूँ, जल्द ही लाइव क्लास भी आऊँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें फ्रेंड्स। आज का पहला सवाल आप लोग के सामने ये रहा, क्या है फ्रेंड्स कि महान जैन विद्वान हेमचंद्र किसकी सभा को अलंकृत करते थे। ठीक है, हेमचंद्र, तो देखिए जो हेमचंद्र थे फ्रेंड्स वो चालुक्य वंशी नरेश थे। ठीक है, चालुक्य वंश के ये नरेश थे और एक कुमारपाल की सभा को अलंकृत करते थे। ठीक है, ये उनके राजगुरु थे। जो हेमचंद्र थे वो आपका चालुक्य वंशी नरेश कुमारपाल के राजगुरु थे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से किसने अशोक को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। तो देखिए बौद्ध धर्म में दीक्षित अशोक को किसने किया था, तो उनका नाम था निग्रोध थे। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। शासन के चौदहवें वर्ष में आपको बौद्ध धर्म की दीक्षा अशोक को निग्रोध के द्वारा दी गई थी। तो दो का correct answer option number A हो जाएगा। तीसरा नंबर सवाल आपके सामने है कि किस स्मारक को दक्कन का ताजमहल कहा जाता है। तो देखिए दक्कन का ताजमहल बीबी का मकबरा को कहा जाता है फ्रेंड्स। इसमें एक और क्वेश्चन बनता है, देखिए जहां डिस्क्राइब करने का रहेगा वहां मैं बताते चलूंगा फ्रेंड्स, उसको याद करते चलेगा। सबसे पहले तो इस क्वेश्चन में हम लोग हम लोग ने सीखा कि दक्कन का ताजमहल किसे कहा जाता है, तो बीबी का मकबरा कहते हैं। बीबी का मकबरा कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स, तो आप लोग को पता होगा औरंगाबाद में पड़ता है ये। ठीक है, तो किस इसका बीबी का जो बीबी का मकबरा का निर्माण किसने करवाया था, तो औरंगजेब का पुत्र था फ्रेंड्स, उसका नाम था आजम शाह। ठीक है, औरंगजेब का पुत्र का नाम था आजम शाह। उन्होंने अपनी माँ जिनका नाम था दिलरास बानो बेगम, उन्हीं की स्मृति में बनवाया था। तो पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। दक्कन का ताजमहल किसे कहा जाता है, बी, तो बीबी का मकबरा को। बीबी का मकबरा का निर्माण किसने किया था, तो औरंगजेब के पुत्र आजम शाह ने अपनी माँ की याद में करवाया था। उनकी माँ का क्या नाम था, दिलरास बानो बेगम। ये कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स, तो औरंगाबाद में पड़ता है।
तो चलिए चौथा नंबर सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। चौथा नंबर सवाल आपका है, एक मिनट, चौथा नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित इसमें जो युग्म नहीं है फ्रेंड्स आपका, ये तो है रत्नावली हर्षवर्धन के द्वारा लिखा गया है, मृच्छकटिकम शूद्रक ये भी सही है, मुद्रा राक्षस यही गलत है, क्योंकि मुद्रा राक्षस आपका किसका, विशाख दत्त ने लिखा है ना, तो ये आपका सुमेलित नहीं है। बाकी देवचंद्री गुप्तम है जो आपका विशाख दत्त लिखा है, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पाँच नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि निम्न में से किस राजवंश में महिलाओं ने उच्च प्रशासनिक पद प्राप्त किए थे, यानी किस राजवंश के शासनकाल में महिला को उच्च प्रशासनिक पद पर बिठाया गया था, तो ये चालुक्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। पाँच का correct answer option number B होगा। छठा नंबर सवाल है, नागानंद नाटक के लेखक कौन है? तो देखिए फ्रेंड्स नागानंद नाटक का करा ना, तो इसमें देखिएगा फ्रेंड्स, इसमें आपका नागानंद नाटक हो जाएगा आपका हर्षवर्धन, हर्षवर्धन ने लिखा था। हर्षवर्धन के द्वारा फ्रेंड्स देखिए तीन महत्वपूर्ण लिख, लिखा गया था, एक नागानंद, एक रत्नावली और एक प्रियदर्शिका, तीनों याद रखिएगा। ये सभी है जो हर्षवर्धन के द्वारा लिख, लिखा गया है। तो नागानंद नाटक का हो जाएगा आपका हर्षवर्धन फ्रेंड्स। अभी हम लोग ने यहाँ पर देखिए सुमेलित कौन था, तो रत्नावली भी बताया, तो रत्नावली के भी हो गया आपका कौन, हर्षवर्धन। और दूसरा यहाँ फिर देखिए पूछ दिया आपका नागानंद के कौन है, एक प्रियदर्शिका है, उसका भी लेखक है जो आपका हर्षवर्धन है। तो छह का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। सातवां नंबर सवाल देखिए फ्रेंड्स, सातवां नंबर सवाल आपका है, निम्न में से किसे मुगल प्रशासन में अमीरों का मुख्य माना जाता था? तो मुगल प्रशासन में जो अमीरों का मुख्य प्रमुख होता था उसको दीवान ए आला कहा जाता था, याद रखिएगा। सात का correct answer option number A हो जाएगा, ठीक है। मुगल प्रशासन में अमीरों का मुख्य को दीवान ए आला कहा जाता था। आठ नंबर सवाल देखिए फ्रेंड्स कि भारत वर्ष पर प्रथम मुस्लिम आक्रमणकर्ता कौन थे? तो देखिए भारत वर्ष पर जो प्रथम मुस्लिम आक्रमणकर्ता माना जाता है वो मोहम्मद बिन कासिम को आपको माना जाता है, इसलिए correct answer option number D हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। सात सौ बारह ईस्वी में सिंध पर यह आक्रमण किया था, ठीक है, याद रखिएगा। मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरब ने सात सौ बारह कितना सॉरी सात सौ सात सौ बारह ईस्वी में सात सौ बारह ईस्वी में विजय प्राप्त किया था, ठीक है फ्रेंड्स। मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरब ने अरबों ने यानी सिंध पर आक्रमण किया था सात सौ बारह ईस्वी में और वहाँ पर विजय प्राप्त हुआ था। तो यहाँ क्वेश्चन था कि प्रथम मुस्लिम आक्रमण करता ना, तो ये मोहम्मद बिन कासिम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका आठ नंबर सवाल हो गया। नौ नंबर सवाल को देखें, निम्नलिखित में से कौन सी ऐतिहासिक ग्रंथ भारत में मुस्लिम शासक के प्रारंभ की रेखा रेखांकित करता है? ठीक है, करा निम्नलिखित में से कौन सा ऐतिहासिक ग्रंथ है जो भारत में मुस्लिम शासक का प्रारंभ को रेखांकित करता है? ठीक है, यानी कि भारत में जो मुस्लिम शासक का प्रारंभ हुआ था इसके बारे में जानकारी कौन सा ग्रंथ में मिलता है? तो नौ का करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number C, Chachnama में ये जानकारी मिलता है। ठीक है, चचनामा सिंध के इतिहास सिंध के इतिहास से संबंधित एक क्या है, पुस्तक है फ्रेंड्स। इसके लेखक कौन है? तो चंचनामा का अगर जो लेखक पूछा जाए तो अली अहमद है। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा चंचनामा का जो लेखक है तो क्या है फिर उनका नाम है क्या, अली अहमद। याद रखिए कौन है, तो अली अहमद के द्वारा ये लिखा गया है।
तो यहाँ पर देख लें फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी। दस नंबर सवाल को देखें। दस नंबर सवाल आपका है कि सदर उल सुदूर मुगलों के अधीन मंत्री थे किसका? तो दस का जो करेक्ट आंसर होगा ये धर्म एवं परामार्थ कार्यों के मंत्री थे। सदर उल सुदूर मुगलों के अधीन धर्म एवं परामार्थ कार्यों का मंत्री थे। ग्यारह सर टॉमस रो किसके दरबार में आए थे? ग्यारह का तो सर टॉमस रो है जो मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में भारत आया था फ्रेंड्स, ठीक है। तो ग्यारह का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, जहांगीर के दरबार में ये आपका आया था आ, सर टॉमस रो। और देखिए फ्रेंड्स एक इससे संबंधित और पूछा जाता है, ये तो हो गया सर टॉमस रो किसके शासनकाल में आया था? जहांगीर के शासनकाल में। तो जहांगीर के शासनकाल में आपका कैप्टन हॉकिंस और सर टॉमस रो और एक विलियम फिंच, ये सभी है जो इसी के शासनकाल में आया था। तो सर टॉमस रो याद रखिएगा, कैप्टन हॉकिंस और क्या विलियम फिंच है जो इसी के शासनकाल में आया था। अगला सवाल बारह नंबर सवाल को देखते हैं कि जिस समय आईसीएस में भारतीयों की आयु घटाकर आईसी आईसीएस में भारतीयों की आयु घटाकर उन्नीस वर्ष की गई, लॉर्ड सेलिसबरी थे, कौन थे? बारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। देखिए कर रहा है क्वेश्चन समझिए कि जिस समय आपका आईसीएस आईसीएस में भारतीयों की आयु घटाकर 19 वर्ष की गई तो उस समय लॉर्ड सेली सेलिसबरी कौन थे? तो जो लॉर्ड सेलिसबरी थे वो आप क्या थे? तो आपका सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर सवाल, मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच कौन सी लड़ाई हुई थी? तो सभी को पता होगा, गेस कीजिए तेरह का करेक्ट आंसर क्या होगा। तो ये आपका तराइन का युद्ध हुआ था, ठीक है। मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में आपका तराइन का युद्ध हुआ था। तराइन का युद्ध है जो फ्रेंड्स ये हुआ था, कब हुआ था? तो ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तराइन की युद्ध हुआ था फ्रेंड्स। ये प्रथम युद्ध था ग्यारह सौ इक्यानवे में, इसमें मोहम्मद गौरी की हार हुई थी। तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज के चौहान के बीच में जो लड़ाई हुई थी ग्यारह सौ इक्यानवे में से तराइन का युद्ध कहा जाता है, इसमें मोहम्मद गौरी की हार हुई थी, ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। पुनः ग्यारह सौ बानवे में फिर तराइन की द्वितीय युद्ध हुआ था फ्रेंड्स। इस युद्ध में मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया था, ठीक है। उसके बाद में फ्रेंड्स आपका एक पूछा था ग्यारह सौ चौरानवे, ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर की लड़ाई हुई थी, ठीक है फ्रेंड्स। चंदावर की लड़ाई में मोहम्मद गौरी ने जयचंद को पराजित किया था। तो याद रखिए तराइन की प्रथम लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे, द्वितीय लड़ाई ग्यारह सौ बानवे और ग्यारह सौ चौरानवे में युद्ध हुआ था, उसे क्या कहते हैं? चंदावर की लड़ाई। चंदावर की लड़ाई में मोहम्मद गौरी ने जयचंद को हराया था, पराजित किया था। अगला सवाल है चौदह नंबर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे?
चौदह का करेक्ट आंसर होगा जॉर्ज जूले थे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष थे। पंद्रह नंबर सवाल, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी के भारत सरकार अधिनियम द्वारा स्थापित संघीय न्यायालय के प्रमुख मुख्य न्यायाधीश कौन थे? पंद्रह का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सर मोरिस ग्वेयर थे। ठीक है, पंद्रह का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। उन्नीस सौ पैंतीस के भारत सरकार अधिनियम द्वारा स्थापित संघीय न्यायालय की प्रमुख न्यायाधीश कौन थे? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर सवाल को देखिए, किसकी असली नाम मूल शंकर था? पहले भी बहुत बार मैं पढ़ाया हूँ फ्रेंड्स मूल शंकर। तो देखिए स्वामी दयानंद सरस्वती के मूल नाम था, असली नाम था मूल शंकर था। ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती जिन्होंने अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में आपका आर्य समाज की स्थापना किए थे। चलिए अगला सवाल को लेते हैं, सत्रह नंबर सवाल, वह अधिनियम जिसे जवाहरलाल नेहरू दास्ता का चार्टर कहा था। देखिए कौन सा अधिनियम था जिसको जवाहरलाल नेहरू ने दास्ता का चार्टर कहा था? तो सत्रह का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ पैंतीस का भारत सरकार अधिनियम। उन्नीस सौ पैंतीस का भारत सरकार अधिनियम को महा जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहा था? तो दास्ता का चार्टर कहा था। तो सत्रह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अठारह नंबर सवाल देखें, अठारह नंबर सवाल आपका है कि all India un untouchability league, all India untouchability league जो कालांतर में हरिजन सेवक संघ के रूप में जाना गया का गठन कब हुआ था? अठारह का correct answer option number C होगा, तीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में। ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग की स्थापना बाद में इस लीग का नाम बदलकर क्या कर दिया, हरिजन सेवक संघ कर दिया गया। ठीक है, तो इसका correct answer option number C हो जाएगा। गांधी जी द्वारा हरिजन नाम से समाचार पत्र निकाला गया था, ये भी याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगर किसी पूछे आपसे कि हरिजन नाम से समाचार पत्र किसके द्वारा निकाला गया था फ्रेंड्स, तो आपका गांधी जी के द्वारा निकाला गया था। तो इसका सही आंसर ये है और वो भी याद रखिएगा। बत्तीस नंबर उन्नीस सौ पैंतीस सॉरी उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस नंबर सवाल, उन्नीस सौ बत्तीस के पूना समझौता से प्रत्यक्ष प्रत्यक्षतीय प्रभावित हुए। उन्नीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, दलित लोग। ठीक है, उन्नीस सौ बत्तीस के जो पूना पैक्ट, पूना समझौता हुआ उससे प्रत्यक्ष रूप से जो प्रभावित हुए थे वो दलित लोग, दलित लोग ज़्यादा प्रभावित हुए थे। बीस नंबर सवाल, स्वेज नहर किन दो स्थलों या महाद्वीप के मध्य की दूरी को कम किया है? स्वेज नहर तो सभी को पता होगा फ्रेंड्स मेरे ख्याल से। तो देखिए ये आपका यूरोप और दक्षिण एशिया की दूरी को ज़्यादा कम किया है। स्वेज नहर यूरोप और दक्षिण एशिया के मध्य की दूरी को ज़्यादा कम किया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक फ्रेंड्स, और ये देखिए पूछा था स्वेज नहर है जो किसको किसको जोड़ता है, अगर जो पूछे तो ये भूमध्य सागर को किससे, ये भूमध्य सागर को किससे जोड़ता है, तो आपका लाल सागर से जोड़ता है। ठीक है, ये स्वेज नहर किसको जोड़ता है, तो भूमध्य सागर से लाल सागर को जोड़ता है। स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ था फ्रेंड्स, तो इसका निर्माण हुआ था आपका अठारह सौ उनसठ ईस्वी से लेकर के आपका उनहत्तर के बीच में हुआ था, ठीक है। इसका निर्माण इसी के बीच में हुआ था। स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ था? तो अठारह सौ उनसठ से लेकर करके सॉरी अठारह सौ उनसठ से लेकर करके उनहत्तर ईस्वी के बीच में इसका निर्माण हुआ था। तो दो क्वेश्चन इससे पूछा जाता है स्वेज नहर का फ्रेंड्स, ठीक है। और इसका जो राष्ट्रीयकरण करवाया था वो कर्नल नासिर ने करवाया था फ्रेंड्स, वो भी आप लोग याद रखिएगा। तो दो क्वेश्चन पूछा जाता है, एक तो ये पूछा गया कि स्वेज नहर किन दो स्थलों का या महाद्वीप का मध्य दूरी कम किया है, तो यूरोप और दक्षिण एशिया का कम किया है। और ये किसको किसको जोड़ता है फ्रेंड्स, तो ये भी मैंने बता दिया, स्वेज नहर है जो किसको जोड़ता है, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ता है। अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका कि निम्नलिखित स्थान तथा उद्योग से संबंधित गलत जोड़ा बताइए। स्थान और उद्योग से संबंधित गलत जोड़ा इसमें कौन सा है? टीटागढ़ जूट उद्योग के लिए तो बिल्कुल सही है, कोरबा एल्युमिनियम के लिए आपका ये भी सही है, मुंबई लोहा इस्पात ये आपका गलत है फ्रेंड्स, धारीवाल ये आपका ऊनी वस्त्र के लिए ये भी सही है, मुंबई लोहा इस्पात उद्योग से जोड़ा गलत है फ्रेंड्स। मुंबई, मुंबई में देखा जाए तो मुख्य रूप से सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। मुंबई जो किसके लिए है, लोहा इस्पात के लिए नहीं, बिल्कुल गलत है। उड़ीसा होता तो चलता फ्रेंड्स। तो मुंबई है जो सूती वस्त्र उद्योग के लिए ज़्यादा फेमस है, इसलिए ऑप्शन नंबर बीस का जोड़ा है जो गलत है। बाकी ये सभी है, टीटागढ़ जूट उद्योग याद रखिए, कोरबा एल्युमिनियम उद्योग के लिए और धारीवाल ऊनी वस्त्र के लिए है, ये आप लोग जरूर इसे याद रखें, ये सब सही है। बाईस नंबर सवाल को देखते हैं। बाईस नंबर सवाल है फ्रेंड्स, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? बाईस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर उष्णकटिबंधीय आपका असम पश्चिम ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ध्यान से देखिए, याद रखिएगा, उष्णकटिबंधीय सदाबहार असम में भी है फ्रेंड्स, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा तीनों जगह है जो पाया जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तेईस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से किस भू आकृति का निर्माण हिमानी द्वारा नहीं होता है? नहीं होता है, हिमानी के द्वारा कौन नहीं होता है? तो तेईस का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी टोम टोम्बलो। टोम्बलो का निर्माण हिमानी के द्वारा नहीं होता, बाकी ड्रमलिन का होता है, टर्न होता है, लटकती घाटी, ठीक है। हिमानी के अपरदन से ड्रमलिन बनता है, आपका लटकती घाटी बनता है, आपका टर्न बनता है, ठीक है। ये आकृति का निर्माण ये टोम्बलो का है, भू आकृति का निर्माण इसके द्वारा नहीं होता है। टोम्बलो है जो सागरीय जल के द्वारा निर्मित होता है, ठीक है। ये जो आकृति टोम्बलो बनता है वो किसके से बनता है? तो ये सागरीय, ठीक है, सागरीय जल के द्वारा ये आकृति का निर्माण होता है टोम्बलो। अगला सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि लैपोलिथ तथा फाइकोलिथ किस वर्ग की चट्टान है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नाम सुनोगे आपका फोर्थ या फाइव क्लास में भी आप ज्योग्राफी में पढ़ना, ये चैप्टर दिया उसमें चट्टान में दिया है। लैपोलिथ और फाइकोलिथ किस वर्ग के चट्टान के अंतर्गत आता है? तो चौबीस का करेक्ट आंसर ये सब आग्नेय चट्टान का उदाहरण होता है, ठीक है फ्रेंड्स। अगला सवाल देखते हैं, रूस औद्योगिक प्रदेश कहाँ है? सॉरी रूर, रूर तो जानते होंगे आप लोग फ्रेंड्स, रूर घाटी बहुत फेमस है, कहाँ? जर्मनी ना। पच्चीस का correct answer option number B हो जाएगा।
रूर औद्योगिक प्रदेश है जो जर्मनी में है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिए रूर औद्योगिक में आप प्रदेश में आपका लोहा इस्पात एवं संबंधित इंजीनियरिंग संबंधित उद्योग के लिए विश्व में प्रसिद्ध है रूर, ठीक है फ्रेंड्स। तो रूर है जो आपका जर्मनी में है। अगर 26 नंबर सवाल है आपका, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम गहन पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया था? गहन पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? 26 का correct answer option number D Ernst Ness ने किया था। सत्ताईसवां, सवाना घास का मैदान कहाँ पड़ता है? पढ़ाया हुआ क्वेश्चन सभी है फ्रेंड्स, सवाना घास का मैदान कहाँ है? 27 का करेक्ट आंसर आपका मध्य पूर्वी अफ्रीका में सवाना घास का मैदान आपको पाया जाता है, ठीक है। सवाना घास का मैदान मुख्य रूप से आपका पूर्वी अफ्रीका, मध्य पूर्वी अफ्रीका में पाया जाता है। वहाँ जैसे में केन्या हो गया, तंजानिया हो गया, वहाँ इसका पाया जाता है, ठीक है। और इसका जो सर्वाधिक विस्तार है फ्रेंड्स वो आपका अफ्रीका में ही पाया जाता है। जो सवाना घास का मैदान सबसे ज़्यादा विस्तार है अफ्रीका में ही पाया जाता है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, केदारनाथ एवं बद्रीनाथ स्थित है, तो देखिए कहाँ है, कौन सा ये हिमालय में है केदारनाथ और बद्रीनाथ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो ऑप्शन नंबर कुमायूं हिमालय में है, ठीक है। ये केदारनाथ एवं बद्रीनाथ कुमायूं हिमालय जो कहाँ पड़ता है, तो उत्तराखंड में पड़ता है, याद रखिएगा कहाँ, तो उत्तराखंड में ये आपका पड़ता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया आपका कि बी, केदारनाथ एवं बद्रीनाथ है जो कुमायूं हिमालय में स्थित है, कहाँ पड़ता है, तो उत्तराखंड में पड़ता है। अगला सवाल को देखते हैं, भारत की निम्नलिखित झीलों में से कौन सा असम में स्थित है? चलिए असम में कौन सा झील है, उनतीस नंबर सवाल, उनतीस नंबर सवाल का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चपनाला झील है जो आपको कहाँ है फ्रेंड्स, तो चपनाला झील है जो आपका असम में है, ठीक है। यह एक मीठे पानी का झील है। कैसा झील है, तो यह एक मीठे पानी का झील है, याद रखिएगा फ्रेंड्स। और बची कोलोरू झील, ठीक है। तो देखिए ये सभी याद रखिएगा, कोलोरू झील है जो कहाँ पड़ता है, तो आंध्रा प्रदेश में पड़ता है, याद करते चलिएगा। कोलोरू झील कहाँ पड़ता है, तो आपका आंध्रा प्रदेश में ये पड़ता है कोलोरू झील। उसके बाद में बच गया चप चपनाला झील, तो हम देख लिए असम में। कोलोरू झील कहाँ पड़ता है, तो आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है फ्रेंड्स। अब बच गया आपका पराशर झील, ठीक है, सॉरी पराशर नहीं, हमीरसर झील। तो हम हमीरसर झील है जो आपका कहाँ पड़ता है, हमीरसर झील पड़ता है जो आपका कच्छ के गुजरात में पड़ता है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा कच्छ के गुजरात में ये आपका हमीरसर झील पड़ता है। इस साल सला झील के बारे में मुझे पता नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है, इसका माइंड में हमके नहीं आ रहा है, लेकिन याद रखिए चप चपनाला झील है जो आपका असम में पड़ता है, कोलोरू झील है जो आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है, और जो हमीरसर झील पड़ता है फ्रेंड्स, अभी मैंने बताया कि हमीरसर झील है जो आपका कहाँ पड़ता है, तो ये पड़ता है आपका कच्छ गुजरात में पड़ता है, ठीक है। तो इसका जो सभी को याद रखिएगा और इसका correct answer option number A हो गया उनतीस का। तीस नंबर सवाल को देखिए, तीस नंबर सवाल है निम्नलिखित में से सर्वाधिक भूकंप किस क्षेत्र में आते हैं? सर्वाधिक भूकंप है जो आपका परि प्रशांत सागरीय तट में ज़्यादा भूकंप आता है। ऑप्शन नंबर सी तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इकतीस नंबर सवाल को देखते हैं। इकतीस नंबर सवाल है दिसंबर 2020 में भारत के संचार उपग्रह C M S zero one का सफल प्रक्षेपण कहाँ से किया गया? ठीक है, उपग्रह है ना, तो उपग्रह वगैरह ये सब कहाँ से लॉन्च होता है? ये आपका इकतीस का करेक्ट आंसर श्रीहरिकोटा से ना, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो, इकतीस का ए हो गया। बत्तीस नंबर सवाल को देखिए, बत्तीस नंबर सवाल आपका है कि छवें भारत छवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2020 का आयोजन कब किया गया? तो बत्तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ये 22 से 25 दिसंबर 2020 में किया गया। तैंतीस नंबर सवाल को देखिए, किसे विश्व व्यापार संगठन का नया महानिदेशक चुना गया है? तो विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो विश्व व्यापार संगठन के नया महानिदेशक किसे बनाया गया है? तो तैंतीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A Ngozi Okonjo Iweala को बनाया गया है, ठीक है। चौंतीस नंबर सवाल देखिए, चौंतीस नंबर सवाल आपका है कि कौन भारत की सबसे युवा महिला पायलट है? युवा महिला पायलट सबसे है जो चौंतीस का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा आयशा अजीज। आयशा अजीज है जो भारत के सबसे युवा महिला पायलट है। पैंतीस नंबर सवाल को देखिए, उनहत्तरवें मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता की विजेता कौन है? उनहत्तरवें मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता की विजेता कौन है? तो पैंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B Andrea Meza, ठीक है फ्रेंड्स, कौन है? एंड्रिया मेजा। छत्तीस नंबर, मालदीव के निकट long march five B Y two नामक रॉकेट का मलबा गिरा, यह किस देश से संबंधित है? छत्तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये आपका चाइना देश से संबंधित है। सैंतीस नंबर सवाल आपका है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज्य संस्था को लागू किया था? बहुत बार पढ़ाया हूँ फ्रेंड्स सैंतीस का, तो सैंतीस का करेक्ट आंसर ये राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज संस्था पंचायती राज संस्था को लागू किया ना, तो राजस्थान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दो अक्टूबर उन्नीस सौ, याद रखिएगा दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में बद्री गांव में सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था। तो ये डेट भी याद रखिएगा, दो अक्टूबर कितना, उन्नीस सौ उनसठ। और राजस्थान में कहाँ फ्रेंड्स, तो वो भी मैंने बताया अभी, राजस्थान के नागौर जिले में बद्री गांव में हुआ था। अड़तीस नंबर सवाल, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? अड़तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? अड़तीस का ना, तो देखिए यहाँ पर देखिए फिर थोड़ा सा संयुक्त के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है ना, तो अध्यक्षता कौन करता है, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन इस थोड़ा स्पीकर होना चाहिए। अड़तीस का यहाँ करेक्ट क्वेश्चन में है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए होगा करेक्ट। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है, जी हाँ, तो अड़तीस का correct answer option number A speaker होगा, ठीक है। और संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन को बुलाता कौन है फ्रेंड्स, तो बुलाता है जो आपका राष्ट्रपति बुलाता है, ठीक है, लेकिन इसका अध्यक्षता कौन करता है, तो जो स्पीकर लोकसभा का अध्यक्ष होता है ना वही करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, एक बुलाता है उसका अध्यक्षता करता है, तो इसमें आप लोग कंफ्यूज नहीं होगा। पूछ दे आपसे कि संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन बुलाता कौन है, तो राष्ट्रपति होगा, लेकिन इसकी अध्यक्षता कौन करता है, तो इसका हो जाएगा लोकसभा का अध्यक्ष यानी स्पीकर हो जाएगा। अड़तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अब उनचालीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, संघीय व्यवस्था में किस संस्था को संविधान का संतुलन चक्र माना जाता है। चलिए बहुत अच्छा सवाल है उनचालीस नंबर कि संघीय व्यवस्था में किस संस्था को संविधान का संतुलन चक्र माना जाता है। उनचालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, ठीक है, न्यायपालिका को। उनचालीस का correct answer option number C होगा। संघीय व्यवस्था में किस संस्था को संविधान का संतुलन चक्र माना जाता है, तो न्यायपालिका को। चालीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से एक भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है। चालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, ठीक है, धर्म की स्वतंत्रता का रक्षा करना है जो आपका क्या है अंतर्गत राज्य के नीति निर्देशक तत्व नहीं है, बाकी ये सब ये जो है, ठीक है फ्रेंड्स, लोक कल्याण की अभिवृद्धि है, एक रूप सिविल संहिता प्राप्त करना, अंतर्राष्ट्रीय शांति की अभिवृद्धि, धर्म की स्वतंत्रता का रक्षा करना है जो फ्रेंड्स आपका संविधान के अंतर्गत राज्य का नीति निर्देशक तत्व ये बिल्कुल नहीं है। चालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। इकतालीस नंबर सवाल, आधुनिक दल व्यवस्था का उद्भव सर्वप्रथम हुआ, आधुनिक दल व्यवस्था का, तो इकतालीस का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर इसका बी होगा, यूके में हुआ, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम में आधुनिक दल व्यवस्था का उद्गम सर्वप्रथम यूके में हुआ है। अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स कि बयालीस नंबर सवाल आपका है कि लोकसभा में किसी विधेयक पर साधारण बहस किस स्तर पर होती है। साधारण बहस किस स्तर पर होती है लोकसभा में? देखिए लोकसभा में किसी भी विधेयक पर सधा किसी विधेयक पर साधारण बहस होता है वो कौन स्तर पर होता है फ्रेंड्स, तो ये आपका द्वितीय वाचन में होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा बयालीस का। तैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, किस आयोग ने केंद्र राज्य संबंधों का अध्ययन किया था? केंद्र और राज्यों से संबंधित कौन सा आयोग है? तैंतालीस का तो हो जाएगा सरकारिया आयोग, ठीक है फ्रेंड्स, सरकारिया आयोग है जो आपका केंद्र राज्य के संबंध से संबंधित आयोग है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आया है कि सरकारिया आयोग किससे संबंधित है, तो केंद्र राज्य के संबंधों के बारे में ये आयोग का गठन किया गया था। चौवालीस नंबर सवाल देखिए आपका कह रहा है कि भारत के राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया में संशोधन करने के लिए के लिए संबंधित विधेयक को पारित किया जाना चाहिए, ठीक है, तो चौवालीस का करेक्ट आंसर होगा आपका डी, संसद के दोनों सदनों के दो तिहाई बहुमत से तथा साथ ही आधे से अधिक राज्यों के अनुमोदन से। ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है कि भारत के राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया में संशोधन अगर जो करना है, जैसे भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है फिर सभी को पता है निर्वाचक मंडल होता है, तो उसमें अगर संशोधन करना है तो क्या होगा, संसद के दोनों सदन के दो तिहाई बहुमत और साथ साथ में आधे से अधिक राज्यों के अनुमोदन रहेगा, तभी राष्ट्रपति के जो निर्वाचन प्रक्रिया है उसमें संशोधन किया जा सकता है। पैंतालीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि भारत का प्रथम गैर कांग्रेसी राष्ट्रपति कौन था। पैंतालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A V V Giri थे, जो भारत का प्रथम, भारत का प्रथम गैर कांग्रेसी राष्ट्रपति थे। देखिए भारत का राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर, गैर कांग्रेसी राष्ट्रपति यही थे ना वीवी गिरी, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छियालीस नंबर सवाल आपका क्या है फ्रेंड्स कि हम एक संविधान के अधीन है, परंतु संविधान वह है जो न्यायाधीश कहते हैं कि वह ऐसा है। संयुक्त राज्य अमेरिका के अतिरिक्त यह कथन निम्न में से किस देश पर लागू होता है? अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, संयुक्त राज्य अमेरिका में तो ये लागू होता है, इसके अलावा कहाँ लागू होता है? तो ये आपका भारत में भी लागू होता है कि हम एक संविधान के अधीन है, परंतु संविधान वह है जो न्यायाधीश कहते हैं कि वह ऐसा है। संयुक्त राज्य अमेरिका में तो लागू, साथ साथ में आपका इंडिया पर भी बैठता है। तो छियालीस का करेक्ट आंसर ये हो गया फ्रेंड्स। अब चलिए सैंतालीस नंबर का सवाल को देखते हैं। सैंतालीस नंबर सवाल आपका क्या है कि पानी कांच के पृष्ठ को भिगो देता है, क्योंकि देखिए पानी है जो कांच के पृष्ठ को भिगो देता है क्योंकि पानी कांच के लिए स्पर्श कोण का मान है। पानी कांच को पृष्ठ, पानी कांच के पृष्ठ को भिगो देता है क्योंकि पानी कांच के लिए स्पर्श कोण का मान कितना होता है, तो भिगो देता है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सैंतालीस का correct answer option number D लगभग जीरो डिग्री होता है, ठीक है, इसीलिए भिगो देता है। तो कितना, जीरो डिग्री, याद से याद रखिएगा। पानी कांच के पृष्ठ को भिगो देता है क्योंकि पानी कांच के लिए स्पर्श कोण का मान कितना है, तो लगभग जीरो डिग्री है, यही कारण से, ठीक है। अगला सवाल अड़तालीस नंबर सवाल है आपका, एक आदर्श गैस का आंतरिक ऊर्जा निर्भर करती है। आदर्श गैस का जो आंतरिक ऊर्जा निर्भर करती है वो टेम्परेचर पर करती है, ऑप्शन नंबर सी इसका तापमान पर करेक्ट आंसर हो जाएगा अड़तालीस का। उनचालीस, उनचास नंबर सवाल देखें, एक कमरे के अंदर चलते हुए रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया गया है, निम्न में से सही तथ्य क्या होगा? छोड़ देंगे तो क्या होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर इसका कपड़ा, कमरा धीरे धीरे क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक कमरे के अंदर चलते हुए रेफ्रिजरेटर के दरवाज़ा खुला छोड़ दिया जाएगा तो कमरा क्या होगा, धीरे धीरे गर्म हो जाएगा। उनचालीस का correct answer option number B हो जाएगा। आज का लास्ट सवाल देखते हैं फ्रेंड्स, पचास नंबर सवाल आपका है कि अस्थाई अवस्था में किसी वस्तु का ताप क्या होता है? तो अस्थायी अवस्था में किसी वस्तु का ताप क्या होता है? समय के साथ नहीं बदलता, लेकिन वस्तु के अलग अलग परिच्छेदों पर अलग अलग होता है। ठीक है, समय के साथ नहीं बदलता है। अस्थायी अवस्था में किसी वस्तु का टेम्परेचर है वो समय के साथ नहीं बदलता है, लेकिन वस्तु के अलग अलग परिच्छेदों पर अलग अलग होता है। पचास का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपका पचास सवाल था जीके जीएस का फ्रेंड्स, और ये था आपका, ऐसे तो जीके जीएस फ्रेंड्स सभी के लिए कॉमन है, इसलिए बिहार पुलिस फायरमैन और उत्पाद पुलिस दोनों का सिलेबस एक है, तो आप लोग दोनों इसे जरूर देखिए। मैं पहले भी बता चुका हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। और अभी एप्लीकेशन पे काम चालू है फ्रेंड्स, जैसे एप्लीकेशन बन जाएगा उसके बाद में मैं लाइव क्लास भी आप लोग के लिए आऊँगा। तब तक ऑफलाइन वीडियो मैं आप लोग को प्रोवाइड करा रहा हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए पुनः एक बार जाते जाते फ्रेंड्स सभी को नया साल का शुभकामनाएं पुनः देना चाहूँगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए thank you, धन्यवाद।